मोलवी आ गया चलो जी मोलवी से बात करते हैं मोलवी को मिझे एड करना पड़ेगा सिल्मान साब बहुत शुक्री आपके अपने पाग गंडे किये आपने वीडियो चलाई अब आग गया यह होगया आपको अभी भी समझ आया कि मैंने आपको आपके चैनल पर मैं क्यों नहीं आया है? अलो साब क्या आल है? मैं ठीक आप दल्दी से टाइम पर है, मैं पर इसे तीन घेंटे से बैठा हूँ, मैं आपके कुछ, चलें, आपके जो नफसियात का जो दावाई उसके उपर बात करते हैं. नफसियाती क्या होता है? पहले मुझे ये बताएं. मैं ने देखा, रियाज को आप साइंसी हवाले दे रहे थे, आज हम देखते हैं कि कौन सी साइंस के, कौन सी साइंस्दान के हवाले आप देते हैं? हरसाब, आपके इस स्वाल से ही एक चीज़ का पता चल गया, और आपके इस स्वाल से ही जवाब भी पता चल गया. स्वाल आपने ये किया, नफसियाती का, इन्सानी और अखलाकी असूल और दस्थूर ये है हरसाब, कि जब किसी को मदऊ किया जाए, किसी को बुलाया जाए, जो महमान होता है, उसको बंदा रिस्पेक्ट देता है, उसकी सुनता है. ये कोई ज़रूरी नहीं है. ये ये आपके जाती इखलाकियात में आ सकता है, इसका नफसियात से कोई तालुक नहीं है. कुछ लोग, कुछ लोग घुसे के तेज होते हैं, कुछ लोग घुसे के कम तेज होते हैं, कुछ लोग ज़्यादा तेज बोलते हैं, कुछ लोग जादा कम बोलते हैं, कुछ लोगों के पास इल्म जादा होता है, कुछ लोगों के पास इल्म कम होता है, लेकिन उसका नफसियात से कोई तालग नियुक्त नफसियाती बिमारी नहीं होती. ठोड़ी देर आप खमोश रहेंगे या ऐसा करने हैं? खुदबानी में आपका सुनोंगा। आपने छोटी बात करनी है, you mustły तुम जूटे हो तुम जूट बोल रहे हो क्योंकि आपने बीच में ऐसी शुदनिया छोड़ देनी है जिसके उपर मैं फिर सुन नहीं सकूँगा फिर मुझे इंटरजेक्ट करना पड़ेगा आप को टाइम रख लेती हैं को एक एक मिनट एक एक मिनट बोलने आप मैं आपका टाइम अभी स्टार्ट करता हूँ क्लॉक के उपर चलें जी आप शुरू हो जाए जी एक मिनट मैं भी स्टावाथ लगा लूँ तो फिर यह है के टाइम टू टाइम बितर रहेगा क्या खियाल है आजी बिलकुँ और ठीक हो गया आपका एक मिनट जाया हो गया जी चलेंगी कोई बात कर लें ने मैं आपसे स्वाल रखता हूँ ना क्यूंके आपने पहले कहा था ना वो होते हैं बड़े जो जो इतरास करता है मौतरज होता हो वहर चीज़ पर इतरास कर सकता है लेकिन मैं आपकी विडिज़ पर इतरास करूंगा जो पहले आपने नफसियात करका और कल भी जो आपने बाते हैं की नफसियात की एक मगर्बी मुलहिद जो है वो बड़े इलमी मुलहिद होते हैं लेकिन जो देशी मुलहिद होते हैं वो लोग नफसियाती होते हैं अब जरा थोड़ा सा एक मिनिट के पिसने देदर फर्क बता दें, कि नफसियाती और इलमी में क्या फरक लेखता है, जब कि दोनों एक ही बात कर रहे हों। और सूर ये किया है आपने के नफसियती किसको कहते हैं और आपने नफसियती होने का इलजाम लगाया है मेरे उपर नफसियती ही इसी कोई कहते हैं कि जो किसी भी किसम के अखलाकियात की परवा ना करे और किसी भी जाबते और काईदे की परवार ना करे वो न Festi ही होती है और आप ने कहा जी ये आपका जाती मियार तो होसकता है ये कोई कुली इंखर जनाब अخला की मियार नहीं कोई बात नहीं ये मेरा सब्खी भी क्यों नहीं हो ये आप रिसर्च करेंगे अपने घर से अपने दमाग से थोड़ा था बाहर निकल के तो आपको लोग बताएंगे कि आया ये नफसियात की तारीफ है कि आया मिनट पूरा हो गया मिनट पूरा हो गया मिनट पूरा हो गया मिनट पूरा हो गया चले तो जो आप जाती मियार भ यह कोई स्टेंडर्ड नहीं है कोई मुझे युनिवर्सटी आफ ऑक्सफोर्ड कर कोई किसी साइकॉलजिस की मुझे डेफिनेशन ला दें आपको पास कुछ भी नहीं है या आप सिर्फ हवाई फायर मा दें आपको बात बुरी लगती है और आप ने किसी को इंटिमिडेट क करने की प्रोवोक करने की कोशिश की तो उसके जवाब में आपको जवाब मिल गया तो आप समझ रहें आच्छा जी चलो मैं मज़े की बात यह जब आपने ये लजाम दागा तब आपकी मेरे से बात नहीं थी हुई यह आपने मेरी वीडियो के बात कर दिया नफसे आती अ अब आप करेंगे हाँ आप तुम्हारी वीडियो से मुझे अंदाजा हो गया कि ऐसे थे तो यह जो दावे है ना आपको एक चीज़ में फर्क करना पड़े का कि एक दावा होता और एक होती साइंटिफिक फैक्ट होता है जो फैक्ट जो साबित हो चुक है जिसके उपर ए करते हैं कि मैं भी आता हूँ आते ही आप मेरे उपर जिनाब एक स्वाल तूप देते हैं और कोई इनसानी मियार नहीं है आप लोगों का कोई आप लोगों का दस्तूर नहीं है मुलहदीन का मैंने आप से यह स्वाल भी करना था कि कम आप वो दस्तूर बता दें कि इनसानी कुम सा दस्तूर है आप लोगों के पास ये फार विजमपल ये किताब है फर्द का लेते हैं ये किताब है जी और किताब का नाम है योरप पर इसलाम के इसान डक्टर गुलाम जलानी बर्क की किताब है बड़ी बेहतरीन किताब है आप लोगों के लिए फर्द का लेते हैं य और मैं जो अमल करता हूं वो इस दस्तूर के ताहब करता हूं और इसलाम का जो दस्तूर है वो है पुरान है वो हदीस है इसाइयों का अपना एक दस्तूर है बाइबल उनके पास है हिंदूों की भी एक किताब है हर मजब की एक किताब है आप लोगों का दस्तूर क्या है आपने नफसियात का भी भी सही बताया नहीं या आपने हुआई फायर मारा है यह पहला पॉइंट हम जो लोग हिसाब करें पॉइंट रहें कि मुफ्ती सहाब यह चीज़ साबिक करने में नकाम रहे हैं कि नफसियाती तो इन्होंने कह दिया लेकिन इसे नफसियात का मतलब वक्त के साथ साथ बेहतर होते जाते हैं अगर आप यह कहें और तुम लोग नहीं हैं इसमें अगर मैं आपके साथ किसी तरह अगर मुझे आपकी किसी कोई बाद नागवार गुजरी है और जो आपकी हरकते हैं थी जो मुझे पसंद नहीं आएं जिसके उपर मैंने रियक् का यार आपको उनके चैनल पे बैठ़ के बात करने चाहिए थी कुछ नहीं होता आपको करना चाहिए था हर बंदे का अपना-पना रवया होता है इस इसे हमें हमारे उपर कोई यह नहीं हमारे जो दमाग जो कहेगा उसके उपर बात करेंगे ताइम खत्म हुआ पहले चुप यह नहीं है कि आप ने कि लुद्ट करें अपने ताइम करें आप अच्छा लाग का आप गरूआ अच्छा तर्श देर और बेवकु पर यह पोई पर है करें आपके पास होफी चीज़ के अपस तो लिए आप अपने खाफ लाग करें अपर फी ताइम अठाई सेकंड हो गए बेवकूफियां शुरू करें आप खमोश खमोश चुप हो जें इंसानी को मियार तो ठीक है आप लोगों के पास है कम इंसान होने से भी आप आपकी गंदी जबान चलाई है आपकी गंदी जबान चलाई है आपकी चलाई है मैं चलाई करों के ने करूं अप मियार के क्या दर्स दोगे किसी को मैं आते इंज्वाई कर रहा हूं आपको टाइम शुरू करो अब बेवकुफियां शुरू करें जबसे आपकी मेरे साथ डिवेट हो रही है मैंने आपको कुटा कमीना दल्ला खंजीर बढ़वा नहीं कहा मैंने आपको गंडू नहीं कहा मैंने आपको फोलू नहीं कहा क्या दो मुझे तो आपने मुझे कहा मैंने तो कुछी टाइम कहा अपने चैनल के मैंने कहा होगा मैंने लोगों की मुल्हेद हैं like थी एंड़ियकों मानतें आस्ति कई नास्ति क्या ड्रव में बाद हो तुम लोग है इसका इससे कहा तालूड है के मैंने तुम्म्हारी गालिघ्यों की केसिड मैं जलाता हूँ कई तो तुम होग तुम्हारी ख्लाकियात की मैंतों तुम के तुम गाली नहीं देतें। तुम्हारी बिद्धत Ide Mu मैं दो में कहते हो मेरे उपर बंदिश नहीं है झाली नहीं देता तो मेरे बड़े प्ला φ् feels कह समय अब्याने भतार रहे हैं आपको तकार आप ने किताब लिए हम धाप आपकें अ journals पात तो सुनते अगले बंदे की मुझे आपने टाइम दिया अपने प्लेटफ़ांप पर बलाया कम NOWगले बंदे đầu को टाहिर यह यह पर दो कोई सांड के बच्चे बच्चे हो किसी बक्टेरिये के बच्चे हो किसके बच्चे हो कोई बता तो दो तुम लोग है क्या की है पर बाद कहां से कहां गुमाकर ले जाते हैं ना तो नफसियात की डेफिनिशन दे रहे हैं किसम के बेवकूफ नफसियाती किसम के मेरे बाई देखिए सुने आप मरीज इंसान है मेरे लिए यार्ण झॉमात ना काबल इशिकत लोगो काबल रहम लोगों आप लोगो ना दौनिया के ना दीन के ना गर के कि कोई मियारा आप लोगों का है कुछा दस्तूर है किसे दस्तूर मुझे बता दो हमारा यह बंदा जब ज्यादा हमारा जया दो तो क्यों नहीं है वक्तके साह सब चीज में बहते हैं। हो कि हमारे पास written form में कुरान है एक जापता हियात है हमारे पास हम आप आप पके पर के फाइद ह witness हुआ हुल था क्ता उने का आप जापता हियात wh ये तुमारा जाती हो सकता है आपने उपर बात है कि मैं कुन सा वह हूँ अपर बूई तो कुन सा दस्तूरल अमल है कोई को दस्तूर अमल बताएं अपनी जिंदगी का कि ये इन्सान की जिंदगी का ये दस्तूर है हमारे पास तो अलहम्दूला हम अपने बाप वाले हैं हमारे पास हमारे बाप का भी पता है ये उसका नाम है हिंदू है वो अपने दस्तूर रखते हैं अपने पास कुछ रहा है यार कोई किताब पढ़ी होती है आप ने लफ्स भी कभी सुना है के नहीं दस्तूर रखते हैं हमारा कानून है हमारा उस्टेलिया का जिस मुल्क में रहते हैं उसका कानून है आपने किस तरह बिहेव करना उस कानून के रहते हैं तरह क्या है क्या है वो बताये मुझे दस्तूर रखते हैं जो जो दुनिया के जो हमारे मुल्क के कुवानीट है अम उसके उपड़ चलते हैं यह बताया तुमाइग अज़े दस्तूर रखते हैं अच्छा व्लक में इखलाक याथ हैं अब पुरा सूब आ क्यों नहीं आपने सुआल पूछा है तो भी इस तर बैठ के जो ना कीड़े निकालते हो पाकिस्तान के दस्तूर नामल के अंदर करते हैं उसके उसके उसका बिल्कुल ठीक है वह बताओ बेठर है तो मुलकों के दस्तूर नामल के उपर हम अमल करते हैं तो करते हैं उसके उपर जब तक दस्तूर है क्यों से दस्तूर नामल पर अमल करते हो जो मुलकों के दस्तूर है जो पाकिस्तान का दस्तूर नामल जूस्त है किसका पाकिस्तान का उसके अंदर बड़ी खराबिया उस पर तुम कहते हो मैं अमल करता हूँ मैं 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 क तुम लोगों के पेट आप हुए है और साथ बात कर रहा हूं चड़ गी यह तुम लोगों के बात कर रहा हूं तो ऐसी बाते निकलेंगी ऐसी बाते निकलेंगी मैं अस्टेलिया के दस्तूर की बात कर रहा हूं उसे बात कर रहा हूं तो उसके अंदर जो खामिया है मुसके उपर बात करें अब आके सही करेंगा ना मैं हूं ना मैंने सही करेंगा इंसान ही ठीक करते हैं मेरी तरह कर रहा हूं ठीक करेंगे करेंगे ना यह सारे दस्तूर अमल ही हैं कौन सा है ना इस यह हर मुलक के कौन सी कौन की कहा की है हर मुलक का अपना कानून का नजाम है अब अब अकल से पैदल इनसान मैं यही तो पूछ रहा हूं के लोगों को वैसे इंजॉआइमेंट काविन हैं मुली साहब ऐसे बहूं दस्तोर अमल जो काबले अमल है वो कौन सा है के उसके इंदर भूंगयां हो भोंडी भाते हैं वसा पर अरे दस्तूर जब बनाए जाते हैं कि अख फिर उसके बाद कुछ मेरे जैसे अकल वाले लोग आते हैं जो कहते हैं कि नहीं यह चीज़ चवली है यह जो तुम ने कहा कि नहीं मैं कुछ का मैंने का मैं कोई इखलाक का कोई बुलंदो बाला मुझसमा नहीं हूं मैंने यह का है मैंने लेकर अकल उसका अभी बात आगी तुम लोग उसका है कि दो मिंट बात उसकी नफी तुम नहीं मानते हैं अमा को तुम नहीं मानते हैं दसूरुन अमल को तुम नहीं मानते हैं अकल को तुम नहीं मानते हैं साइस को तुम नहीं मानते हैं अभी मानते हैं किस चीज़ को प्यूट करना पड़ेगा मौलभी को यार बहुत बकवास किये जा रहा है अब्बे को नहीं मानते, माव को नहीं मानते, किसने कहां नहीं मानते, कहांसे अपनी इखतराइं निकाली जा रहे है यह बाबा, गौ investment के मियार होना, मैंने content किया वह मैं दो मिनट रूख जा क्यों कि आप धींचु नीचु किये जा रहे हैं मस्तकिल जब आप एक इखलाक के मियार का मुझस्मा ना होना और अकल के होने ना होना उसका कोई तालोग नहीं मैं लेफ्ट हो रहा हूँ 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 मैं मौल्वी की आपने सुने होंगे कुछ खराबियां उसके आर्गुमेंट में कि अगर इखलाक का कोई कह रहा है कि मैं इखलाक का बहुत बड़ा मुझस्मा नहीं हूँ तो इसका मतलब वो उसके पास अकल नहीं है अकल का और इखलाक का उससे क्या तालूक है इखलाक के हिटलर बड़ा चलाक आदमी था स्टालिन बड़ा चलाक आदमी था लेकिन इखलाक के हिसाब से उसको कोई अच्छे इखलाक का आदमी नहीं कहेगा तो अकल का होना और इखलाग का बलंद और नीचा होना उसका दोनों का अपस में कोई तालूग ने मोलवी ने इसी तरह की भूंडी बातें मारने थी जिसकी वज़ा से मोलवी ने चबलें मारी है बहराले के मोलवी भाग गया मोलवी को भागना पड़ा अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो मेरे चैनल के मेंबर बनिये पेटरन बनिये या फिर आप मुझे बाइन या कॉफी में भी सपोर्ट कर सकते हैं